अनामिकास फूर्जनी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे जैन कच्छे केले काजुमेटर की सबजी कच्छे केलो को कुकर में तीन सीटी देके उबाल ले और उसे छील ले मैंने दो कच्छे के लिए है और इसे मैंने बही उबाल के रख दिये थे ताकि यह थोड़ा ड्राय हो जाए आप चाहे उस आकार में उसे कट कर ले मैं यह बीच में का काला हिस्सा निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे उसके और एशिय जब आते हैं सबजी में अच्छे नहीं लगते है बट यह आपकी मर्जी है मिकसर के बर्तिन में हम एक इंच अद्रक काट कर डालेंगे 250 ग्राम टमाटर काट कर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया आधा चमच कसूरी मेथी और इसे हम लोग प्यॉरी कर लेंगे अब एक कड़ाई में दो टेबल स्पून तेल गरम करेंगे हम तेल गरम होने पर इसमें 10-15 काजू काट कर डालेंगे और इसे मध्यम आच पर काजू सुनहरे होने तब भून लेंगे अगर आपको काजू नहीं डालना है तो आप ये स्किप कर सकते हो सिर्फ केला मटर की सबजी बना सकते हो जब ये काजू सुनहरे हो जाए तब काजू को हम लोग निकाल लेंगे अब इस तेल में हम लोग डालेंगे आदा चमच जीरा एक चौथाई चमच चीनी आप चाहे तो स्किप कर सकते है एक चौथाई चमच हल्दी आदा चमच लाल मिर्श पावडर आप स्पाइस के साब से कम ज्यादा डाल सकते है अब इसमें हम डालेंगे हमारी प्योरे इसे मिला लेंगे और ढखकर मध्यम से दीमी आच पर हम लोग इसे पकाएंगे इसे बीच-बीच में मिला ले ताकि यह नीचे स्टिक ना हो यह मसाला जब भून कर तेल शोड़ने लगे तब तक इसे हमें भूनना है यह देखिए यह तेल शोड़ने लगा है अब इसमें हम डालेंगे एक चमच दही और इसे तुरंद मिला लेंगे ताकि दही कडल ना हो यह देखिए हमारा मसाला तयार है अब इसमें हम डालेंगे कटा हुआ उबला कच्छा तेला हमारे भूने हुए काजू एक चौथाई कटोरी उबला हुआ माटर नमक स्वाद अनसार एक चौथाई चमच गरम मसाला थोड़ा सा कटा हरा धनिया आपको जिस तरह इसकी कंसिस्टनसी चाहिए उस तरह उस हिसाब से इसमें पानी डाले और इसे मिला ले इसे ढख कर तीन से चार मिनिट मध्यमाच पर पका ले ये देखिए हमारी स्वादिष्ट जैन कच्चे के लिए मटर की सबजी तयार है धन्यवाद